Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी ने NEET 2023 की Counselling के लिए website को अपडेट कर दी है और इसमें बाकायदा लिखा हुआ आ रहा है admission and e counselling services for session 2023। और इस बार जो Counselling की website है उसका लेआउट भी चेंज कर दिया है। कहाँ कहाँ पर आपको कौन सा इवेंट मिलेगा इसके बारे में हम इस वीडियो में जानकारी लेंगे। साथ ही साथ आपने भी देखा होगा कि एक schedule है वो वायरल हो रहा है, काफी वायरल हो रहा है, तो उसकी क्या सच्चाई है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। क्या वो सच में schedule सही है या फिर उसमें कोई कमी है। तो सबसे पहले हम देखें कि जो एमसीसी की website का जो नया लेआउट है वो इस प्रकार से है। पहले यूजी का अलग website था और पीजी का अलग website था। हालाँकि वो पहले भी mcc.nic.in की website में यूजी का लिंक अलग दिया हुआ था और पीजी का लिंक अलग दिया हुआ था, लेकिन अभी इसी में ही एक जगह सारे टेब्स दे दिए गए हैं। तो जैसे ही हम इसकी website mcc.nic.in पर विजिट करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस अपने को देखने को मिलता है। इसमें सब सबसे पहले हम देखें तो होम का ऑप्शन मिलता है जो सभी website पर अवेलेबल होता है। अबाउट अस में एनएमसी के बारे में इंफॉर्मेशन है, एमसीसी के बारे में इंफॉर्मेशन है। अब इसमें जो यूजी के लिए MBBS, BDS, BSc nursing के लिए ये टेब दिया गया है और इसमें जो एमडीएस पीजी Counselling है उसके लिए सुपर स्पेशलिटी के लिए अलग से ये टेप यहाँ पर ही दिया हुआ है। पहले ये ओपन करते थे, थे हम वहां पर मिलता था, अब ये एक ही जगह एक साथ ये टेप दिए गए हैं। आर्चिव में आप प्रीवियस ईयर का डाटा देख सकते हैं, प्रीवियस की प्रीवियस ईयर की सारी इंफॉर्मेशन आप यहाँ देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट अस में एमसीसी के हेल्पलाइन नंबर और ईमेल आईडी होता है यहाँ पर। तो ये तो हो गया यहाँ के जो हमारे को मिलने वाले टेप्स हैं उसके बारे में। अब हम MBBS, BDS, BSc nursing के लिए Counselling करवाएँगे तो यूजी medical पर क्लिक करेंगे। तो यूजी पर medical पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर सबसे पहले ई सर्विसेज ओब्लिक schedule में इसमें इंफॉर्मेशन ब्राउचर होगा। ये हालाँकि पुराना दिया हुआ है अभी, इसमें यूजी इंफॉर्मेशन बुलेटिन 23 लिखा आएगा, Counselling schedule आएगा अभी। तो एक बार जो schedule वायरल हो रहा है उसके बारे में मैं बता दूँ कि ये कंफर्म नहीं है कि वो सही है, schedule सही हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि हमने पिछली बार देखा था कि ayush का जो schedule था वो 10 या 15 दिन पहले ही आ चुका था और वो सेम schedule बाद में website पर पब्लिश हुआ था। तो हो सकता है ये सही भी हो और फेक भी हो सकता है, क्योंकि वो इस प्रकार से हम फेक मान रहे हैं कि जो stray vacancy round होता है उसमें registration और चॉइस फिलिंग का ऑप्शन नहीं होता है। तो अगर ये सही है तो हो सकता है इस बार रूल्स भी चेंज हो। तो ये कंफर्म नहीं है, अभी एमसीसी की website पर आपको यहाँ Counselling schedule मिलेगा।
वही मान्य होगा, वही सही होगा। आपको Counselling schedule यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये हालाँकि पुराना schedule दिखा रहा है, ये जैसे ही schedule आ जाएगा, Counselling schedule आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके बाद में आगे और जो राउंड्स हैं उसकी डेट्स वगैरह के बारे में यहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी। अब दूसरी बात, हमने एमसीसी की website पर registration करना है और चॉइस फिलिंग करनी है, तो वो उसका जो टेब है वो ये है candidate activity board. Candidate activity board, यहाँ पर ऑनलाइन registration लिखा हुआ हुआ आएगा round one, online registration round two, online registration mop up round. इस पर यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे registration कर पाएँगे, चॉइस फिल कर पाएँगे। ये सारा का सारा ऑप्शन हमें कैंडिडेट एक्टिविटी में मिलेगा। चॉइस फिलिंग करने का, registration करने का, एमसीसी का जो भी चॉइस फिलिंग का और registration का है राउंड वाइज, वो यहाँ पर मिलेगा हमें कैंडिडेट एक्टिविटी में। न्यूज एंड इवेंट्स में जो भी नोटिस होंगे, पब्लिक नोटिस, वो हमें यहाँ पर मिलेंगे। जैसे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का यहाँ 23 के लिए जो नोटिस दिया गया था वो यहाँ पर शो हो रहा है, ये पुराने नोटिस हैं। इसके बाद में यहाँ इंपॉर्टेंट लिंक भी दिए गए हैं, यहाँ से आप नीट यूजी की website पर जा सकते हैं, एनटीए की website पर। इसके बाद में नीट यूजी Result अगर आपने 23 का Result देखना है तो यहाँ कर सकते हैं, और एनएमसी की website पर जाना है तो इस डायरेक्ट लिंक से भी जा सकते हैं। यहाँ पर करंट इवेंट में जो भी पब्लिक नोटिस हैं, ये न्यूज एंड इवेंट्स वाले, ये यहाँ पर आपको शो होंगे। व्यू मोर में और बाकी सारी कंडीशनें आप देख सकते हैं इसमें। तो ये इस प्रकार का एमसीसी का नया लेआउट है जो बहुत ही अच्छा है इस बार। हालाँकि ये फैसिलिटी वहाँ भी मिल जाती है सारी की सारी। और यहाँ पर आपको न्यूज एंड इवेंट्स में और ई सर्विसेज में Seat Matrix यहाँ देखने को मिलेगा। ई सर्विसेज में यहाँ पर schedule देखने को मिलेगा, Seat Matrix देखने को यहाँ पर आपको इस जगह मिलेगा। तो ये जानकारी थी एमसीसी के नए पोर्टल के बारे में, जो उसका लेआउट चेंज हुआ है, कौन सा इवेंट कहाँ होगा, कौन सी फैसिलिटी हमें कहाँ मिलेगी, इसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में ये जानकारी दी है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इन प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो आपसे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में फिर मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।